Hello guys, welcome back to the other game play video. और आज हम दोबारा से खेलने जा रहे हैं last day rule survival. And guys आज का जो वीडियो होने वाला है यार वो काफ़ी ज़्यादा खतरनाक होगा। ऐसा क्यों बोल रहा हूँ गाइज, तो जैसे आपको पता होगा यार हमारे साथ जो भाई खेल रहे थे उनके ट्वेल्थ के बोर्ड्स हैं, सो वो सारी रेसिपी लर्न किए थे एंड अब जो है वो हमारे साथ नहीं है। एंड इवन गाइज मेरे पास आर्मर एम फोर का भी रेसिपी नहीं है और मेरे पास इतना स्पेस नहीं है कि मैं रेसिपीज़ वगैरह लर्न कर सकूं। सो मैंने डिसाइड करा कि आज जो है ना मैं सब चीज़ के लिए रेसिपी के लिए स्पेस वगैरह फॉर्म करूंगा। तो जैसे मैं यहाँ पे ऑनलाइन आया तो मैंने देखा यार अपना एक सब्सक्राइबर या फिर कौन था मेरे को पता नहीं है गाइज, उनको मेरे बेस का पासवर्ड कहाँ से पता चला, वो मेरे बेस से सारा का सारा सामान लेके चले चुके थे। एंड मैं देखा यार मेरे बॉक्स से सारा सामान गायब। एंड उस टाइम जो था मैंने रिकॉर्ड भी नहीं करा था। एंड पर एक बंदा जो था मेरे बैकपैक से कुछ सामान निकाला था एंड उनका नाम मेरे को शो हुआ एंड मैंने रिपोर्ट में चेक करा यार ये बंदा जो है यहीं पे शो हो रहा है। सो, मेरे को बाद में पता चला यार ये तो अपने सब्सक्राइबर है, पता नहीं गाइज इनको पासवर्ड कहाँ से पता चला। एंड वो बाद में फॉलो मी फॉलो मी करने लगे। अरे भाई यार ऐसा करके फ़ायदा क्या है यार, जिस बंदे ने सोलो में फार्म किया है सब चीज़ किया है उस बंदे का आप सामान लेके जा रहे हो यार, ये लेजिट नहीं है यार लिटरली गाइज। उसके बाद मेरा इतना ज़्यादा दिमाग ख़राब हो चुका था तो मैंने बोला भाई साहब तुझे मज़े करना है तुझे मज़े कर। तो जैसी गाइज वो मेरे को अपने बेस में ले गए, सबसे पहले मैंने जो है ना सल्फर का बॉक्स देखा और जीपी का बॉक्स देखा। मुझे पता था मेरे पास काफ़ी ज़्यादा जीपी है, सो मैंने क्या करा उनको बिना बताए सारा जीपी उठा लिया। मेरा ये था गाइज अगर मेरे को वो अपने बेस के अंदर मारते भी हैं एटलीस्ट मेरा जीपी तो नहीं गिरेगा। तो मैंने जितना बैग में भर सकता था वो भरा एंड मैं बाद में बोलने लगा डोर ओपन करो, मुक्का मार के बता रहा हूँ डोर ओपन करो, क्योंकि अभी तक उन्होंने देखा नहीं था कि ये भाई जो है ना यहाँ पे से सल्फर लेके जा चुका है। तो फाइनली गाइज फटाफट से मेरे को वो भाई बाहर निकाल दें बस। ओके गाइज यहाँ पे मैंने अपना ऑलमोस्ट जीपी तो सेव कर लिया है। अब जो है ना मैं फटाफट से अपने बेस के अंदर चलता हूँ एंड ये सामान अपने बेस में रखूंगा और लॉक चेंज करके इस सर्वर को टाटा बाय बाय कर दूंगा, क्योंकि मेरा जो खोपड़ी है ना अभी काफ़ी ज़्यादा ख़राब है। मेरा मन कर रहा है यार अब क्या करूं। इवन गाइस सारा का सारा एआर सारी की सारी गन्स ये भाई ले चुके थे, नाम मैं नहीं बताऊंगा, छोड़ दीजिए। एंड आप लोग यार काफ़ी ज़्यादा तेज हो मेरे को पता है। एंड ये भाई बोल रहे थे भाई वीडियो में मत बताना, ऐसा मत करना वैसा मत करना। अरे भाई यार देखो एक्चुअली में तुम सब्सक्राइबर हो और उन भाई लोगों को भी पता चलना चाहिए कि यार ऐसा भी होता है अपने साथ। तो ये पासवर्ड मेरे को नहीं पता इस भाई को कहाँ से पता चला, क्योंकि जो भी मेरे सब्सक्राइबर सर्वर में आ जाते हैं सब्सक्राइबर भाई लोग एंड काफ़ी ज़्यादा जिद करते हैं, तो हमारे टीममेट जो थे ना, जो हमारे साथ खेलते थे, इवन मैं भी पासवर्ड दे देता था सब्सक्राइबर, जो हमारे साथ सब्सक्राइबर खेलते थे वो तो पासवर्ड नहीं देते थे, पर मैं ही इनको पासवर्ड दे देता था। एंड इस भाई के बारे में मेरे को अभी तक बिल्कुल भी नहीं पता चला कि इनको पासवर्ड कहाँ से पता चला। मेरे को एक दो बंदों में शक हो रहा है जिनको मैंने अपना पासवर्ड दिया था। एंड फाइनली गाइज यहाँ पे मैं लूट लेके आया और मैंने डायरेक्टली जो है ना अपने बेस का पासवर्ड चेंज करा। एंड मेरा इतना ज़्यादा मूड ऑफ हो चुका था इस सर्वर से कि मैं डायरेक्टली यहाँ से ऑफलाइन चले गया था। समझ सकते हो गाइज, क्योंकि मेरे को वैक्सीन भी लगा था एंड मैं इतना मूड में नहीं था गेम खेलने के। सो, मैं डायरेक्टली इसके बाद ऑफ किया एंड मैंने कालू भाई और से बोला कालू भाई कोई तुम्हारा सर्वर वगैरह चल रहा है या नहीं चल रहा है। सो, वो बोले हाँ नेक्सस हमने एक सर्वर में जंप किया था, अभी बैच बेस को रेड मारना है बस। तो मैंने कहा मैं भी आ रहा हूँ, तो उन्होंने बोला आ जा। फिर क्या था गाइज, मैंने डिसाइड करा चलो यार ऊपर भी हम जाकर चेकआउट करते हैं कि अपने पास कुछ होगा। तो फिर क्या था गाइज, मैं यहाँ पे सर्वर से निकला एंड आप लोगों ने यार सर्वर का नाम भी देख दिया होगा, देख लीजिए गाइज अब क्या करें। तो यहाँ पे मैं कालू भाई और के सर्वर में आ चुका था एंड उनको चाहिए था यहाँ पे एनर्जी माइन का रिफाइनर, तो उन्होंने मेरे को कार्ड वगैरह दिया एंड यहाँ पे मैं वो निकाल ढूंढने के लिए जा चुका हूँ। एंड अभी जो है ना मेरे पास ओनली एक पर्पल कार्ड दिया क्योंकि इनके टीममेट्स ऑलरेडी रूम्स वगैरह कर रहे हैं एंड कालू भाई जो थे वो यहाँ पे थे, कहाँ पे, बायो के पास में। सो, उन्होंने मेरे को कार्ड वगैरह दिया, तो मैं ऐसे करता हूँ यहाँ पे रूम्स वगैरह करता हूँ और आपको गाइज मैं बैच बेस भी दिखाऊंगा। एंड uh, मैंने बाद में डिसाइड करा चलो यार एक बारी दोबारा से अपने सर्वर में चल के देखते हैं वहाँ पे कि क्या हाल चाल है, क्या भाई ने हमें अपने बेस का पासवर्ड वगैरह बताया या नहीं बताया, वो तो अभी पता चलेगा। पहले ही यहाँ पे कि हम रूम्स वगैरह कंप्लीट करते हैं। भाई साहब चाहिए क्या वो नहीं मिलेगा अपन को, मिला बताऊँ क्या है गाइज, लार्ज फर्नेस। जो चीज़ जब तुम्हें चाहिए ना वो चीज़ नहीं मिलेगी। सो फाइनली गाइज यहाँ पे हमें वो रिफाइनर तो नहीं मिला। अब ऐसे करते हैं यहाँ पे से हम फटाफट से बाहर निकलते हैं और यहाँ पे से हम डायरेक्टली चलेंगे सीधा बैच बेस में। यार काफ़ी लंबे टाइम बाद खेल रहा हूँ मैं, कालू भाई, सैंकी भाई, साया भाई, लीजेंड भाई के साथ, अमन भाई के साथ ऑलमोस्ट काफ़ी ज़्यादा टाइम हो चुका है। तो हम लोगों ने डिसाइड करा चलो यार ऐसे करते हैं ना बैच बेस देख के आते हैं। ओके मैं यहाँ पे से जितना फ्यूल है वो कलेक्ट करके चलूँगा अपने साथ।
तो ऑलमोस्ट गाइज हमने यहाँ पे फ्यूल वगैरह कलेक्ट कर लिया है। पर यार ये चीज़ गाइज सबसे बहुत बड़ी गलत चीज़ है, अगर तुम्हें पासवर्ड पता भी चला है तो मेरे सब्सक्राइबर भाइयों यार मैं लेता हूँ, देखो मैं सिंगल हूँ, मैं एटलीस्ट यार 3 से 4 बंदों को तो लूँगा अपने साथ खेलने के लिए, या फिर सबको लूँगा तो यार पता कहाँ से चलेगा, आपस में मार काट होती रहती है। जो बंदा मेरे को सर्वर में पहला मिलता है, मेरे सब्सक्राइबर जो मेरे को सर्वर में पहले मिलते हैं, मैं उन्हीं के साथ खेलता हूँ। बीच में मैं किसी भी सर्वर्स को अपने सब्सक्राइबर को अपने साथ नहीं लेता, क्योंकि गाइज काफ़ी ज़्यादा कंजस्टेड हो जाता है एंड उसके बाद जो है ना अपन लोग भी इतना फोकस नहीं कर पाते। तो मैंने ये बोला था जिस सर्वर में मेरे को कोई मेरा सब्सक्राइबर मिलेगा स्टार्टिंग के 1-2 दिन मैं वो सर्वर में उनको लेऊंगा, इवन 4-5 भी चलेगा, पर ज़्यादा गाइज मैं ज़्यादा भाई लोगों को नहीं खिला सकता, मेरी भी मजबूरी समझिए ना। ओके यहाँ पे अपन को एक बंदा दिखा, उसको हमने यहाँ पे इजीली किल कर लिया। तो यहाँ पे जो है ना गाइज अमन भाई, साया भाई और जो थे वो इसका ऑटो कैनन ड्रेन कर रहे हैं, क्योंकि इनका प्लान था इनका बेस रेड मारना है। अरे यार आजकल मेरे को एक चीज़ समझ में नहीं आ रही यार, मैंने ग्लोबल रैंक में भी एक बहुत ही ज़्यादा कंजस्टेड बेस देखा जिसमें 3 वॉल्स थी, 3 सीलिंग्स थी। अब क्या ही बोलो गाइज, इस तरीके का बेस, तीन तीन वॉल एकदम चिपकी हुई सी थी। एंड रैंक में गाइज मेरे रेड मारते मारते ना उसका खोपड़ी खराब हो गई थी एंड बाद में मैं छोड़ के ही गया उसको, पता नहीं गाइज एकदम पूरा ग्लिच बेस था। एंड ये बेस भी गाइज सेम टू सेम वैसी है, इसमें भी 3 वॉल्स है जो कि एकदम चिपक चिपक के लगी हुई है। मेरे को पता नहीं गाइज ये बेस जो है ना किस तरीके से बना है। एंड यहाँ पे देखिए गाइज अपन के आईपैड प्रो वाले भाई को बजूका के सेल से कर दिया है नॉक। अभी इनको फटाफट से रिवाइव देते हैं। एंड यहाँ पे देखो गाइज मैं रिवाइव दे रहा था, ये भाई फिर डोर ओपन करे, डोर क्लोज करते ही ये दोबारा उठ जा रहा है। मैंने कहा अब्बे यार, मैं बोलने लगा था इनको Discord सर्वर में दरवाजा मत खोलो। एंड दोबारा देखो, दोबारा दरवाजा खोला, दोबारा क्लोज, दोबारा स्टैंड अप। दो बारी रिवाइव हो चुके थे ऑलमोस्ट। एंड तीसरी बारी गाइस दोबारा डोर क्लोज करा, नहीं यार इस बारी खुद खुला, नहीं देखो डोर ओपन करा ना यार, ये पता नहीं गाइस क्या लफड़ा है। एंड अब तक गाइस ये जो बंदे हैं ना वो हमारे ऊपर रस कर दिए थे एंड हमको पूरा फिनिश। तो यहाँ पे इसके बाद जो है ना गाइस काफ़ी ज़्यादा रात हो चुका था, तो हम लोगों ने डिसाइड करा यार चलो मैं ऐसे करता हूँ ना सोने चलता हूँ। एंड मेरा मूड काफ़ी ज़्यादा अपसेट था उस भाई के चक्कर में, जो भाई जो है ना अपने बेस से सारा का सारा सामान ले गया था। अब क्या ही करें गाइज। एंड जैसे गाइज मैं यहाँ पे ऑनलाइन आया रात को 4-5 बजे करीब, तो उन भाई का मैसेज था, भाई पासवर्ड ये है मेरे बेस का 7271 एंड प्लीज़ यार वीडियो में मत बताना। यार भाई देखो ऐसा काम करेगा ना तो मेरी भी जिम्मेवारी बनती है कि अपने सब्सक्राइबर भाइयों को भी बताओ यार। कुछ कुछ भाई लोग ऐसे भी होते हैं जो आपके बेस से सारा का सारा सामान लेके छूमंतर हो जाते हैं। यार आपको मैं सब्सक्राइबर समझ के पासवर्ड बताता हूँ एंड जो भी भाई पासवर्ड पास किया है यार वो नहीं करना। सो, फिर क्या था गाइज, मैं जितना भी सामान इनके बेस में था वो सारा का सारा अपने बेस में ट्रांसफ़र किया है। एंड बाद में जो है ना मेरे को गाइज अभी oil drum, handmade C four, M four, M four के बुलेट्स, फोर एक्स हो गया और आर्मर्स हो गए, इन सब का रेसिपी लर्न करना है। तो लगभग गाइज मेरे को पाँच छः हज़ार अभी स्पेस यहाँ पे फार्म करने हैं। पाँच छः हज़ार स्पेयर, मैं तो मर जाऊँगा रे, कैसे होगा। चौबीस सौ स्पेयर तो हमें आर्मर के लर्न करने के लिए लगेंगे, बारह सौ सी फोर के लिए, सात सौ पचास हैंडमेड के लिए, सात सौ पचास एक्सप्लोजिव के लिए, छः सौ पचास एम फोर के लिए, तीन सौ एम फोर के बुलेट के लिए, फोर एक्स के लिए अलग। भाई साहब मैं तो मर गया गाइस अब स्पेयर फार्म करते करते। आइडिया एक एक राउंड में पूरा कंप्लीट हो जाएगा। वो आइडिया क्या है गाइस अभी मैं आपको दिखाऊंगा। तो चलो यार फटाफट से उस भाई के बेस से जो है ना सारा का सारा सामान लेके हम आ जाते हैं। तो ऑलमोस्ट गाइस मैं लगभग अपना जितना सामान था वो लेके आ चुका हूँ। एंड अब जो है ना गाइस यहाँ पे हमें स्पीयर फार्म करना है। तो गाइस वो प्लान क्या है मैंने डिसाइड करा है। अभी जो है ना मेरे को रूम्स वगैरह की कुछ ज़्यादा ज़रूरत नहीं है। सो जितना भी हमें रूम से कंपोनेंट्स मिलेंगे वो सारे के सारे हम डिसमेंटल कर देंगे, इवन बैरल्स भी। ओके, यहाँ पे से हमें कुछ खास नहीं मिला आ, इस बारी तो गाइस कुछ खास मिला नहीं। ओके यहाँ पे एक बैरल मिली। ओके स्टील का हैंड मिला है। वैसे हम लोग क्या करें यार, स्टील का आर्मर लर्न करेंगे। तो ओके गाइज यहाँ पे मैं कुछ कंपोनेंट्स लेके आया था अपने बेस से जो कि मेरे को अभी ज़रूरत नहीं है। सो मैंने उसको सारा का सारा डिसमेंटल कर लिया। एटलीस्ट यार अभी मेरे को सोलह सत्रह सौ स्पेस तो यहाँ से ईजिली मिल जाएंगे। एंड मैंने डिसाइड करा जब तक ये डिसमेंटल होते हैं मैं ऐसे करता हूँ यहाँ पे से रूम्स वगैरह करके आता हूँ। ओके ब्लू रूम है, आ, देखते हैं पर्पल कार्ड मिलेगा या नहीं मिलेगा। वैसे मैं भी गाइज कल से मैं जो है ना एक नया सर्वर स्टार्ट कर दूंगा या फिर अगले दिन से, क्योंकि इस सर्वर में अभी कुछ खास है नहीं, ना ही कोई बंदे हैं ना ही कोई कुछ है। तो हम लोगों ने डिसाइड करा यार हम यहाँ पे आएंगे सिर्फ रेड मारने के लिए। ऑलमोस्ट मेरे में एक दो जीपी दो बॉक्स जीपी तो कर ही दूंगा। एक दिन और जाके यार फोर्टी टू थाउजेंड या फिर समथिंग फार्म करूंगा, लगभग हो जाएगा। चलो ये भी डिसमेंटल करो, ज़रूरत नहीं है अपने को क्योंकि अपने पास ऑलरेडी काफ़ी ज़्यादा है। ओके गाइज दोबारा मैंने डिसमेंटल मैं फुल कर दिया था। एंड उसके बाद जो है ना मैं यहाँ पे आया था ग्रीन रूम करने के लिए, एटलीस्ट स्पेयर चाहिए अपन को। ओके, यहाँ पे हमारे पास ऑलमोस्ट काफ़ी ज़्यादा स्पेयर हो चुके हैं। लगभग मैं दोबारा से यार क्रॉस चेक कर ले तो कहीं बैरल्स वगैरह वहाँ पे ना छूट जाए। ओके गाइस देख लीजिए अपने पास ऑलमोस्ट काफ़ी ज़्यादा अमाउंट में स्पेयर हो चुका है। अब जो है ना गाइज यहाँ पे से हम लोग निकलते हैं फटाफट से बेस में। तो गाइज यहाँ पे मैं अपने बेस से निकल के जा रहा था एंड कुछ बंदे जो थे ना मेरा गाड़ी से फार्म कर रहे थे, तो मैंने डिसाइड करा चलो यार उन बंदे को मार के आते हैं। एंड यहाँ पे मैंने देखा अरे भाई दो बंदे, एक बंदे को तो गाइस कैसे कैसे मैंने नॉक करा एंड दूसरे में तुम्हारा भाई का एम असिस्ट चिपका ही नहीं, कट गया पोपट। गया था गाइज अपनी गाड़ी लेने के लिए एंड अपना एम फोर हो गया, एनर्जी आर्मर हो गया, सब दे के आ गया। चलो कोई नहीं यार, कोई टेंशन नहीं। अभी जो है ना हम दोबारा से मेहनत करेंगे। एंड उसके बाद जो है था ना गाइज मैं डायरेक्टली पहुंच चुका था बॉम्ब शेल्टर, नहीं बैंडेड कैंप यार, बॉम्ब शेल्टर कहाँ बोल रहा हूँ। एंड मैंने डिसाइड करा चलो यार बीच से चलते हैं, पर इन्होंने गाइज मेरी गाड़ी की ना हालत ख़राब कर दी। ओके मैं यहाँ पे से ग्रीन रूम ओपन करता हूँ। ओके यहाँ पे से अपन को थोड़ा सा स्टील मिला एंड कुछ कंपोनेंट्स मिले। यहाँ पे मेरे को मचेट मिला है, मचेट उठाऊंगा नहीं, मेरे को ज़रूरत नहीं है। सो, जितना भी बैरल्स है ना वो डिसमेंटल करेंगे। एंड काफ़ी ज़्यादा भाई लोग बोलते हैं यार इस एनर्जी आर वो डीप रिफाइनर कहाँ से मिलता है। तो देखिए गाइज आपकी जब किस्मत होगी ना तो आपको डीप रिफाइनर फ्री में भी मिल जाएगा। सो फाइनली गाइज यहाँ पे हमें डीप रिफाइनर फ्री वाली एमो चेस्ट में मिला था, समझ रहे हो गाइज, फ्री वाली एमो चेस्ट में डीप रिफाइनर। भाई साहब ये डीप रिफाइनर अगर किसी बंदे को मिल गया ना, टू बाई टू का बेस को रेड मारने में भी ना हालत खराब हो जाएगा। इतना यार बॉम्ब्स कहाँ से लेके आएगा एक सोलो बंदो, यार मेरे काफी ज्यादा हालत खराब हो रही है ये चीज देख के। चलो यार दोबारा से हम ऐसे करते हैं ना, यहाँ पे से हम फटाफट से निकलते हैं। आ, मेरा हेल्थ काफ़ी ज़्यादा कम है तो मैं फटाफट से अपने में सिरिंज लगाता हूँ। एक फ्री वाला एमो चेस्ट है उसको भी कलेक्ट करता हूँ, क्या पता इससे मेरे को बजूका की सेल की रेसिपी मिल जाए। गाइस गाइस कुछ भी हो सकता है। जब फ्री वाला एमो चेस्ट से आपको डीप रिफाइनर मिलता है तो यार फ्री वाला एमो चेस्ट से आपको बजूका सेल भी मिल सकता है यार, it may be possible यार। सो फाइनली गाइज यहाँ पे हमने पूरा बैंडिट कैंप लूटा एंड जितना भी हमारे पास कंपोनेंट था सारा का सारा कंपोनेंट हमने डिसमेंटल किया। एंड उसके बाद जो है ना हम डायरेक्टली जा पहुंचे थे बायो, क्योंकि यार बायो में भी काफ़ी अच्छा लूट मिलता है एंड काफ़ी ज़्यादा कंपोनेंट्स हमें बायो में मिल जाते हैं। तो लगभग गाइज आज एंड यहाँ पे हो चुके हैं ऑलमोस्ट चार बज चुके हैं। आ, मैंने डिसाइड करा यार रात भी काफ़ी ज़्यादा हो चुकी है एंड अब अपने को सोना जाना बनता ही है। फिर मैं यार यहाँ पे आया था एंड एक पर्पल कार्ड का एक हेल्थ बचा हुआ था और ब्लू कार्ड लगभग फुल था मेरे पास। तो मैंने डिसाइड करा चलो क्यों नहीं यार हम ऊपर वाला बॉम्ब शेल्टर चेकआउट करके आते हैं, क्या पता वहाँ पे हमें लूट वगैरह मिल जाए, कंपोनेंट्स की मदद हो जाएगी। सो, चलो यार फटाफट से हम सबसे पहले यहाँ पे से निकलते हैं। कहाँ? पर्पल रूम पे। ओके यहाँ पे अपन लोग पहुँच चुके हैं। चलो इसको ओपन करो फटाफट, ओपन हो जा, ओपन हो जा। I think looted है, मुझे लूटेड लग रहा है गाइज। हम्म हम्म लूटेड है। नहीं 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 लूटेड नहीं है गाइज, हम आराम से लूट सकते हैं। एक एक स्पीयर उठाना है अपन को। अबे मारता कहीं को है, लेग एक ही हम खातू भी। एमो चेस्ट क्या देगा खास? ओके कुछ नहीं, स्टील एंड कुछ स्पीयर था। ये एमो चेस्ट हम आते हुए फोड़ेंगे। यहाँ पे भी एक एमो चेस्ट रहता है, उसे भी कलेक्ट करते हैं फटाफट। ओके यहाँ पर से अपन को एक बैरल मिला है। यार बैरल ये सोलो बंदा कितना एम फोर बनाएगा और कितना एम फोर चलाएगा। ओके यहाँ पे तीन एमो चेस्ट रहता है एंड एक एडवांस चेस्ट। एडवांस चेस्ट से क्या मिलेगा? ओके यहाँ पे मेरे को हैंडमेड्स मिले, इससे भी गाइज मेरे को हैंडमेड मिला। अराउंड मेरे पास तीन हैंडमेड हो चुका है, लगभग पंद्रह एक्सप्लोजिव का माल। ओके रेड डॉट एंड कुछ स्टील और पाइप, छह पाइप मिले गाइज एक एमो चेस्ट से। मजाक तो नहीं है, छह पाइप यार, छह पाइप, पचास स्पेयर का सामान मिल चुका है। तो चलिए गाइज यहाँ पे हम लोगों ने पर्पल रूम ऑलमोस्ट लूट लिया है। अब यहाँ पे से हम लोग फटाफट से निकलते हैं ग्रीन रूम पे, क्योंकि वहाँ पे भी एक चेस्ट होता है। तो सबसे पहले ये सप्लाई चेस्ट उठाऊं मैं, और तो कहीं था नहीं, नहीं और नहीं था गाइज। इसको ओपन करते हैं एंड वायर निकाल देता हूँ, पर मेरा बैग पैक का लिमिट जो है यहाँ पे ऑलमोस्ट फुल है, तो लगता है मेरे को कुछ ड्रॉप करना पड़ेगा। क्या ड्रॉप करें? चलो मास्क ड्रॉप कर लेते हैं। ओके गाइज यहाँ पे हम थोड़ा सा अपना स्पेस खाली कर रहे हैं क्योंकि हमें ग्रीन रूम करना है एंड हमें पता नहीं है गाइज वहाँ पे हमें क्या मिलेगा, क्या पता कुछ ज़्यादा इंपॉर्टेंट सामान मिल जाए। <laughs> अगर स्पेस नहीं होगा फिर भी गाइज बाद में हमें कुछ ड्रॉप करना पड़ेगा क्योंकि वायर ज़्यादा नहीं है। मैं चाहता नहीं हूँ यार अपनी की वायर जो है ना वेस्ट हो। लगभग मेरे पास सत्ताईस ही वायर है, तो इसीलिए गाइज जो है ना मैंने एक्स्ट्रा सामान जो था वो पहले ही ड्रॉप कर लिया था। अबे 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 अंकल नहीं, इसको ओपन करके देखते हैं। शॉटगन था, इसको बाद में कलेक्ट करूंगा। सबसे पहले हम रूम कर लेते हैं। ओके गाइज यहाँ पे से हमें कुछ खास नहीं, ओनली गियर्स मिले। यार एमो चेस्ट ने काफ़ी ज़्यादा ढक्कन बना दिया है। इससे अच्छा तो गाइज बॉम्ब बैंडिट कैम्प वाला एमो चेस्ट था, एटलीस्ट DEEP REFINERY तो दिया था। इसको भी कलेक्ट करो। ओके यहाँ पर से मेरे को बैरल मिली है समझी का। सो फाइनली गाइज यहाँ पे हम ऑलमोस्ट पूरा बायो कंप्लीट कर लिया है एंड हमारे पास वायर नहीं है, तो मेरे को जितना भी वायर था उसे मैं यहाँ पे कलेक्ट कर लेता हूँ। एंड उसके बाद डायरेक्टली गाइज अब लगभग चार बज के पंद्रह मिनट के करीब हो गए हैं। सो मैंने डिसाइड करा यार ऑफ जाने से पहले मैं एक बारी क्या कर लूँ, बॉम्ब शेल्टर करके निकलूँ। तो चलिए गाइज अब मैं आपको डायरेक्टली मिलता हूँ बॉम्ब शेल्टर में, है ना। हाँ डायरेक्टली ऐसे करते हैं ना, सीधा यहाँ पे से निकलने के बाद मैं डायरेक्टली मिलूंगा आपको बॉम्ब शेल्टर में एंड वहाँ पे की जो है ना आगे हम करेंगे। सो फाइनली यहाँ पे मैं बॉम्ब शेल्टर ऑलमोस्ट पहुँच चुका हूँ एंड यहाँ पे बगल में जो है ना मैंने एक काफ़ी ज़्यादा बड़ा बेस देखा। वो बेस जो है ना मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बता दूंगा। सबसे पहले हम बॉम्ब शेल्टर करते हैं एंड अब यार चार बज के सत्रह अठारह मिनट हो गए हैं एंड घर वालों से गालियाँ भी पड़ने लगी हैं। तो अब जो है ना फटाफट से मैं रूम करता हूँ एंड अपने बेस में भागूंगा और सी फोर का रेसिपी लर्न करने के बाद हम लोग गाइज आज का दिन को यहीं पे एंड करेंगे। अभी जो है ना मैंने मेरे पास ऑलमोस्ट सारे बॉम्ब्स की रेसिपीज़ मैं आज के दिन पे लर्न कर लूँगा। तो कल जो है ना हमें, हमें आर्मर का जुगाड़ करना है। चलो यार ये यहाँ पे फैटी तो नहीं है। ओके ओ भागो। ओके फैटी से गाइज ऑलमोस्ट बच चुका हूँ एंड एनर्जी आर्मर में बिल्कुल भी डैमेज नहीं पहुंचा। ओके लूट है गाइज ऑलमोस्ट, एक सप्लाई चेस्ट है, नहीं एक एमो चेस्ट है एंड एक एडवांस एमो चेस्ट है। तो लगभग लूट काफ़ी अच्छा है एंड जितना भी मेरे पास एक्स्ट्रा मटेरियल है वो सारा का सारा मैं यहाँ पर डिसमेंटल के लिए डाल देता हूँ। तो जैसी जगह जब तक डिसमेंटल होगा ना तब तक हम नीचे से वायर वगैरह डाल के एंड रूम जो है वो ईजिली कर लेंगे। तो यार अभी जो है ना यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा ज़ॉम्बीज़ होते हैं एंड उनको मारना है। तो इस बारी गाइज मैं मेरी गन में बुलेट्स काफ़ी ज़्यादा कम है, तो मैंने डिसाइड करा अब इनको चक्कू से काटूंगा। ओके यहाँ पे हम लोगों ने दो ज़ॉम्बीज़ को यहाँ पे चक्कू से काट दिया है। ओके यहाँ पे एक एडवांस चेस्ट है, इसमें देखते हैं इस चेस्ट में अपने को क्या मिलेगा।
यार गालियाँ पड़ने लगी हैं, चलो कोई नहीं, फटाफट से करते हैं। आजा बेटे ज़ॉम्बीज़ लिखा। ओके यहाँ पे हमने ऑलमोस्ट सारा का सारा एरिया क्लियर कर दिया है। अबे ओ ये कहाँ देख रहा है? ओके मारने आ रहा है भाई, मारो फटाफट से। सो, फटाफट से गए सारा का सारा सामान उठाते हैं, वायर डाल के रूम्स करके एंड जल्द से जल्द अपने बेस में निकलते हैं। ओके वायर वगैरह तो यहाँ पे डल चुकी है, हाँ वायर तो डल चुकी है। और अभी हमें फटाफट से रूम करने निकलते हैं एंड हमें अपने कुछ कंपोनेंट्स भी डिसमेंटल करने हैं, वो अभी देखेंगे यार किस तरीके से डिसमेंटल करने हैं। चलो पहले पहले डिसमेंटल से सामान उठाते हैं यार। ओके मेरे पास यहाँ पे 200 स्पीयर हो चुके हैं, लगभग 200 के करीब और कर लूँगा। चलो यार ओके इससे गाइज ऑलमोस्ट याला जो पर्पल रूम था वो टोटली यार वेस्ट था, कुछ खास नहीं मिला एंड एकदम पोपट कटा यार अपना। ये गियर उठाओ यार, गियर गियर से एटलीस्ट हमें कुछ स्पीयर तो मिलेगा। सो फाइनली गाइज यहाँ पे हम लोगों ने बॉम्ब शेल्टर कर लिया है एंड जितना भी कंपोनेंट था वो मैं फटाफट डिसमेंटल करता हूँ। ओके गाइज यहाँ पे हमारे जो कंपोनेंट्स हैं सारे के सारे डिसमेंटल हो चुके हैं। अब ऐसे करते हैं यहाँ पे से हम लोग फटाफट से निकलते हैं और सीधा यहाँ पर से निकलेंगे अपने बेस में। सो फाइनली गाइज अब मैं आपको मिलूंगा सीधा अपने बेस में, ठीक है। एंड यहाँ पर से मैं गाड़ी लेके निकलता हूँ। ओके गाड़ी रिपेयर करने का सोच रहा था पर गाड़ी रिपेयर तो होगा नहीं यार, फंसा हुआ है अभी, इसको रिस्टोर करना पड़ेगा मेरे को। हाँ मैं बोला ना रिस्टोर करना पड़ेगा। ओके गाइज यहाँ पे से रिस्टोर हो चुकी है। सो फाइनली मैं आपको मिलता हूँ सीधा बेस में। तो जी हाँ गाइज यहाँ पे हम डायरेक्टली तो जी हाँ गाइज यहाँ पे हम अपने बेस में पहुँच चुके हैं एंड अभी जो हमारे पास काफ़ी ज़्यादा अमाउंट में स्पीयर ऑलरेडी हो चुका है। तो लगभग हमारे पास कितना स्पीयर है, पच्चीस सौ पच्चीस सौ स्पीयर है। सो मैंने डिसाइड करा यार जाने से पहले मैं अपने के लिए हैंडमेड का नहीं सी फोर का रेसिपी लर्न करता हूँ। हैंडमेड तो ऑलरेडी अपन लोग लर्न कर लिए हैं। आ, बस गाइज हैंडमेड का रेसिपी लर्न करके एंड आज का दिन यहीं पे हम एंड करते हैं। ऑलमोस्ट साढ़े चार बज चुके हैं एंड लगता है आज तो अपने पिछवाड़े टूटेंगे गाइज घर वालों से।
तो चलिए गाइज यार आज की वीडियो के लिए बस इतना ही, मिलते हैं हम आपसे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए good bye and have a nice day. And I hope guys आप लोगों को वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करो, कमेंट करो एंड मन करे तो यार चैनल को Subscribe करना मत भूलना। तो मिलते हैं गाइज आपसे एक नई वीडियो में, तब तक के लिए good bye and have a nice day. So bye bye guys. और कल का दिन का हमारा मेनली आर्मर का रेसिपी लर्न करने का है। ऑलरेडी हमारे पास आर्मर तो है, क्योंकि गाइज मैं अब ज़्यादा नहीं खेलता, इतना ही खेलता हूँ, सो इतने में इतना ही होगा।